Good morning students, welcome back in your maths online class Students, आपको अपनी बुक के साथ में देखिए एक ये वाली बुक भी मिली है Mental Mathematics ये बुक आपके सब के पास है और इस बुक में कुछ Mental Maths की कुछ एक्सिसाइज है तो जो जो आपके कोर्स से रिलेटेड है वो वो हम लोग आज इस में से जो जो अभी आपके जो हमारा फर्स टर्म की कोर्स में आ रहा है उससे रिलेटेड वाली एक्सिसाइज हम आज आपको करवाएंगे ओके, नाँ सी, इस इस यौर पेज नंबर 5, ओके, Mental Assignment Exercise 1 अब इसमें आपके कुछ कोश्चन्स है जिसे शेर 2 by 3 of the following figures, the numerator, 6 ये सब अभी आपके जो हम लोगों की फर्स टर्म का कोर्स से उससे रिलेटेड नहीं है इन सब में सिर्फ एक ही सम ऐसा है जो अभी आपके कौर्स से रिलेटेड है तो वो कौन सा सम है? देखिए, दो सम है इसमें the numeral for 8,970 is यानि आपको ये यहाँ पे words में दिया है और आपको किस में लिखना है? figures में लिखना है, तो क्या लिखना है? 8,970 तो आप लोगों को ये तो लिखना आता है 8,000 then 8,000 की थाउजन की फ्लेस पे 8,000 हो गया तो हमारा क्या है? the numeral for 8,970 तो 8,970 आप वैसे भी लिख सकते हो हो जैसे रफ में करके दिखाते है ones, tens, hundreds और thousands तो आपको क्या पता है? 70 तो आपने पहले यहाँ पे 70 का 70 और hundreds की जगे पे आपका 9 आ गया और 8,000 की जगे 8 आ गया तो हमारा बना 8,970 ओके? next हमारा question है which is greater 34 tens और 344 34 tens तो चिल्डन आप लोगों को हम लोगों ने बताया है 110 का मतलब होता है 10 210 का मतलब होता है 20 जैसे देखिए 110 का मतलब होता है 10 210 का मतलब होता है 20 310 का मतलब होता है 30 410 का मतलब होता है 40 यही बता है अब यहाँ पे यह कह रहा है which is greater कौन बढ़ा है? 34 tens तो 34 tens का मतलब है हम लोग लिखेंगे 340 क्योंकि 34 tens पूचा है तो यह हो गया हमारा 340 और उसके बाद में हमारे पास क्या नंबर है? 344 अब इन दोनों में से कौन बढ़ा है? 344 तो चिल्डन अब आपको पता है 344 से कौन बढ़ा है? 344 तो हमारा आंसर होगा 344 और बाकी यसे हाफ और 4 tens और 8 tens यह 8 ones अभी हाफ वाला कौनसेप्ट जो फ्रेक्शन का है वो अभी आपके कौर्स में नहीं है इसलिए अभी हम इसको नहीं पढ़ें अब आपको प्लेस वैल्यू बताने है 9 की तो यहाँ पे देखिए 1s 10s कितनी पे है? 10s पे 10s पे है तो 9 और 10s का एक 0 कितना हो गया? 90 तो 1s और 10s क्योंकि यहाँ 1s है यह 10s है 10s पे लिखेंगे तो कितने 0 होंगे पीछे? 1 तो यह हो गया 90 अब यह कहा है 20 more than 12,000 यहनि 12,000 से 20 कितना जादा होगा? तो सीधा सीधा है इसका कितना हो जाएगा? अब प्रेस करके देख सकते है यह आपका 12,000 इसमें more than है 20 तो कितना हो गया आपका? 12,020 तो आंसर हो गया 12,020 अब यह राइट दे स्टैंडर्ड नूमरेल 4 अभी आपको यह वैसे नहीं आतर क्योंकि वैसे करना चाहें तो कर सकते है 2 है मल्टिप्लाइट बाइट थाउजन तो कितना होता है? 2 मल्टिप्लाइट बाइट थाउजन इस इकल टू कितना होता है? 2,000 जितने भी 0 होते है 2 लिख लिए 1,2,3,4 तो हमने कितने 0 लगा दिये? 4,0 ठीक है? उसके बाद में क्या है? प्लस अब हमारे पास यह क्या है? 6,10 अब हमारे पास हो गया 5 अब देखिए अब हमारे पास 1s पे क्या है? 5 10s पे क्या है? 6 और 100s पे क्या है हमारे पास? 3 और 1000s पे हमारे पास क्या है? 7 और हमारे पास 10,000 पे कितना है? 2 तो हमारा नमबर बन गया 27,365, ओके, next is which is greater, आपको देखिए दो नमबर दिख रहे हैं, तो पहले आप देखिए, यहाँ पर 1, 10, 100, 1000, 10,000, यानि 1, 2, 3, 4, 5 डिजित यहाँ भी है, और 1, 2, 3, 4, 5 डिजित यहाँ भी है, तो जब दोनों जगे 5 डिजित हैं, तो हम लोग यहा है, यहाँ पर 1 है, तो सीधा-सीधा पता चल रहा है, कौन बड़ा है, 41,309, तो हमारा हुआ, 41,309, ठीक है न, अब नेक्स्ट आईए, how many 10,000s are there in, नमबर दिए आपको 39,000, 67, इसमें 10,000 कितने हैं, तो ones, tens, hundreds, thousands, 10,000, तो 10,000 पर कितने हैं हमारे, how many 10,000 है न, तो हमारे पास इसको कैसे काउंट करेंगे, ones, tens, hundreds, thousands, 10,000, तो हमारे पास कितने 10,000 है, 3, 10,000, ओके, हमारे पास कितने 3, 10,000 है, तो 3, 10,000 हमारे पास है, which number is one less than 10,000, अब हमारे को कह रहा है कि, एक one lakh से कितना कम होता है, तो one lakh पहले लिखे हैं, यहां पर सीधा सीधा, तो one lakh में आपको पता कितने 0 होते हैं, five, zero, one, two, three, four, यह हमारे पास हुए five, zero, इसमें से हमें one less than करना है, एक minus करना है, तो एक minus करोगे, तो nine, फिन nine, फिन nine, फिन nine, फिन nine, और उसके बाद में आपका nine, तो कितना होगे है, 99,999, अब कह रहा है, dash is the successor of, अब successor मतलब जो एक number आगे होता है, और predecessor मतलब पीछे, तो अब हमें इसमें क्या करना है, plus one, अगर इसमें plus one कर देंगे, तो हमें इसका successor मिल जाएगा, तो एक plus कर दोगे, तो four, nine, nine, यहापे देखिए, nine और nine, यह हमें answer मिल गया, अब है, the largest six digit number, हमारा largest six digit number तो आपको पता है, सब nine वाले होते हैं, तो six बार, दो, तीन, चार, पांच, छे, तो हमारा largest six digit number बन गया, the numeral for 45,551, तो इसके लिए, अब आपको numeral लिखना है, तो ones, tens, hundreds, thousands, और ten thousand, अब देखिए, 51 है, तो हमने यहापे पहले 51 लिख लिया, hundred पे क्या है, five, इसको हम लोग ऐसे कर सकते हैं, देखिए, 51, फिर आपका 500, फिर आपका है, 45,000 है न, तो हमने thousands की जगे लिखिए, 45,000, फिर हमें 500 की जगे, hundreds पे 500, और यह हमारा हो गया, 51, अब यह how many thousands make a million, अब यह आपके पास international system नहीं है, तो इसको हम नहीं करवा रहे है one less than, अब इससे एक कम कितना होगा, तो आपको जब एक less than है, मतलब आपको predecessor लिखना है, तो अगर आप इसको, यह जो आपका है, 90,000, यह है आपका 90,000 minus one करते हो, तो सीधा सीधा आपका कितना आता है, देखिए, nine, फिर इसमें से किया तो nine, इसमें से minus किया nine, इसमें nine, और यह eight, तो आपका आगया, 89,999, ओके, अब देखिए, which is smaller, यह छोटा है, कि यह बड़ा, 67,000, seven, छोटा है, यह 67,000 में से seven minus, तो यह तो आपको दीख रहा है, अब हमें 67 में से, जो नंबर है, 67,000 minus, अगर हम इसमें से seven करते हैं, तो आपको कितना मिलता है, ten में से seven गए three, फ उसके बाद किया है, आपका nine, इसका है six, और यह आपका आया, फिर से six, तो अब आपको साफ साफ पता चल रहा है, कि कौन एक हमें मिलता है, 66,993 और एक हमें मिलता है, 67,007, तो हमारा नंबर पड़ा कौन है, 67,007, तो चिल्डरन, आप लोग, आज हम लोग इस बाले को इ जो मैं आपको pages की pick भेजूंगी, इनको आपको अपनी mental max की book में करना है, till then stay home and stay safe, thank you.